Hello everyone, deep web and dark web में काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन कई लोगों को रहता है। आज की वीडियो में वही कंफ्यूजन हम दूर करने वाले हैं ताकि आप लोगों को एक अच्छा डिफरेंशिएट हो जाए कि dark web और deep web होता क्या है, वो अच्छे से आज समझने वाला है।
बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप ethical hacking, website penetration testing, Android penetration testing, bug hunting जैसे कई सारे advance cyber security related courses करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए फॉर्म लिंक को भर के आप रजिस्टर कर सकते हैं। तो अब बिना किसी देरी के वीडियो को कंटिन्यू करते हैं।
तो hello everyone, welcome back to WsCube Tech channel, this is Ankur Joshi signing in. तो देखो शुरू करते हैं, सबसे पहले चलते हैं हमारे Deep Web पे, यानी Deep Web के बारे में बात करते हैं। देखो Deep Web क्या है, ये वो इंटरनेट का पार्ट है जहाँ पे पर्टिकुलर पॉपुलेशन को ही या एक कम्युनिटी को ही एंट्रेंस मिलती है। लेट्स सपोज एक वेबसाइट है, बैंकिंग वेबसाइट है, उसका जो सीक्रेट डेटा है जो वो सिर्फ अपने हायर अथॉरिटीज को दिखाना चाहता है, वो डेटा वो Deep Web पे रखे जो नॉर्मल सर्चेज में नहीं मिलेगा, और ये डेटा काफी प्राइवेट और सेंसिटिव होगा, वो डेटा वहां पे अक्सर Deep Web में स्टोर करा जाता है। नेक्स्टली जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, bank data, cloud data, private government data, ये सब तरह के डेटा यहाँ पे स्टोर करे जाते हैं, यहाँ पे प्रोवाइडेड होते हैं। लेकिन ये कंप्लीटली डार्क पार्ट में नहीं आते हैं। डार्क पार्ट में क्योंकि यहाँ पे कुछ एज सच इलीगली परफॉर्म नहीं करा जाता बस, लेकिन यहाँ पे वो कुछ सीक्रेट इन्फॉर्मेशन होते हैं जो वो नहीं चाहते ज्यादातर लोगों तक पहुंचे, इसीलिए वो Deep Web पे रखे जाते हैं। वो पार्ट Deep Web कहलाता है इंटरनेट का, जहाँ पे कुछ सेंसिटिव डेटाज होते हैं। फिर बात करते हैं हमारे Dark Web के बारे में। देखिए Dark Web थोड़ा सा डार्कर साइड, अब जैसे कि आप नाम से ही समझ रहे हैं, वो डार्कर साइड आ जाता है इंटरनेट। यहाँ पे क्या है, जो डेटाज हैं वो पहले तो अच्छे से इंक्रिप्टेड होते हैं और इजीली सर्चेज यानी जो सर्च इंजन होते हैं वो इजीली इसे सर्चेज में डिटेक्ट नहीं कर पाते, इन्हें नहीं ढूंढ पाते। इसीलिए नॉर्मल सर्च इंजन से आप इन पे या Dark Web को विजिट नहीं कर सकते या Dark Web की यूआरएल्स ओपन नहीं कर सकते नॉर्मल सर्च इंजन से। इसीलिए Dark Web के लिए अलग सर्च इंजन आते हैं, अलग से ब्राउजर्स आते हैं, अलग से पूरा एक नेटवर्किंग सर्किट आता है जिसको आप टॉर नेटवर्क से जानते हैं। तो इन सब चीज़ों के बारे में आपको पहले से ही नॉलेज होगी क्योंकि Dark Web में Tor browser and Tor proxy and Tor network, इन सभी का नाम सभी ने सुना है। नेक्स्टली यहाँ पे यूजर को कंप्लीट एनोनिमिटी मिलती है, होस्ट को भी मिलती है, अलग-अलग यूजर्स को, ताकि वो अपने होस्ट कर सकें वेबसाइट्स, उस पर कुछ स्टफ्स और सर्विसेज प्रोवाइड कर सकें, बट अपनी एनोनिमिटी मेंटेन रखते हुए। और यही चीज़ हो रही है तो इसका मतलब आप यहाँ पे इलीगल चीज़ें भी कर सकते हो क्योंकि वहाँ पे आपकी एनोनिमिटी तो बनी हुई है। अगर आप कुछ इलीगल स्टफ्स भी बेच रहे हैं तो आपको कोई नहीं पकड़ सकता क्योंकि वहाँ पे एनोनिमस हैं आप। वैसे पकड़े जाने के कई सारे डिफरेंट टेक्निक्स होते हैं, बट फिर भी यहाँ पे ऐसा पॉसिबल हो सकता है। इसीलिए ज़्यादातर जो इलीगल स्टफ्स होते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं क्रिमिनल एक्टिविटीज़ जो होती है वो ज़्यादातर वहीं पे करी जाती है, क्योंकि ये एक बढ़िया प्लेटफॉर्म है पर्टिकुलर इंडिविजुअल के लिए।
एज सच टास्क करने का। इसीलिए कहा जाता है Dark Web पे आप विजिट ना करें। और यहाँ पे इलीगल स्टफ्स के साथ साथ मलिशियस लोग भी बैठे हैं मलिशियस एक्टिविटीज़ करने के लिए, जिससे आपकी इन्फॉर्मेशन चोरी हो सकती है, आपके ऊपर मलिशियस अटैक्स हो सकते हैं। इसीलिए कहा जाता है Dark Web पे जाने से पहले आपको कम्प्लीटली अपनी एनोनिमिटी अच्छे से मेंटेन करनी है। सिर्फ टॉर ब्राउजर या टॉर सर्किट ऑन करने से आप एनोनिमस नहीं रहेंगे। जो WsCube Tech को काफ़ी टाइम से जानते हैं, आप सभी को पता है इन सारी चीज़ों में बहुत सी और चीज़ें भी आती है जो कि हमने बहुत सारी वीडियोस में डिस्कस करी है प्रीवियसली, जैसा कि हमारे एनोनिमिटी सेक्शन में पैरेटोएस में हमने चेक किया था कि कैसे एनोनिमस रह सकते हैं, तो उसमें हमने बहुत से फैक्टर्स देखे थे, तो वो सारे फैक्टर्स अप्लाई होते हैं एनोनिमस रहने के लिए। आप चाहें तो पैरेटोएस वाली एनोनिमिटी वीडियो चेक कर सकते हैं, जिससे आपको पता चल जाएगा कि कैसे आप एनोनिमस बन सकते हैं। एंड यहीं पे इन्हीं सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपको आगे बढ़ना है। तो ये था बेसिक डीप और Dark Web का डिफरेंस। अब आगे बढ़ते हैं कुछ और डिफरेंसेस पे, जिसमें हम इनको अच्छे से जानेंगे। अब देखिए, पहला point, deep web is the part of internet that is not visible by the naked eye और एक्सपोज टू surface web. बिल्कुल सही, ये ऐसा पार्ट है इंटरनेट का जो, जो कि surface web की तरह सबके लिए एक्सपोजेबल नहीं है। उसके अंदर अगर आपको विजिट करना है तो कुछ सर्टेन अथॉरिटीज होनी चाहिए आपके पास, तब जाके आप इस पर विजिट कर सकते हो। नेक्स्ट है dark web. Dark web is a network of one largest online, अब देखिए online क्रिमिनलिटी की तो आप सभी को पता है कि क्रिमिनल और टेररिस्ट एक्टिविटी में Dark Web का ही सबसे ज्यादा नाम आता है। नेक्स्टली Deep Web की तरफ, अब यहाँ पे content is not indexed in search engine. अब देखिए, अगर आप वेबसाइट बनाते हैं और कुछ पार्ट आप रोबोट डॉट टी एक्स टी में अगर सर्च इंजन में डिसअलाउ कर देते हैं, तो वो जो आपका पार्ट है ना, वो भी Deep Web का पार्ट है, क्योंकि वो नॉर्मल इंडेक्सिंग में नहीं शो हो रहा है, नॉर्मली इसको एक्सेस कोई नहीं कर सकता, तो वो आपका Deep Web का पार्ट हो जाता है। यानी ज़्यादातर वेबसाइट्स अपने जो रोबोट डॉट टी एक्स टी के अंदर फाइल्स को डिसअलाउ करती है, वो उनके Deep Web का ही पार्ट होता है। तो वो एक तरह से Deep Web का पार्ट बन जाते हैं, क्योंकि वो डिसअलाउड है, क्योंकि वो नॉर्मल इंडेक्सिंग में शो नहीं हो रहा है। इसी वजह से यहाँ पे उस पार्ट को Deep Web कहा जाता है। नेक्स्ट आता है हमारा Dark Web. अब यहाँ पे peer to peer encryption apply होती है ताकि उनकी एनोनिमिटी अच्छे से बनी रहे और कई सारी कॉन्फ़िगरेशन अप्लाई करके ये सारी चीजें करी जाती है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट आता है Deep Web का, an enormous collection of invisible website. बिल्कुल, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं यहाँ पे जो डिसअलाउड है अगर रोबोट डॉट टी एक्स टी में, या ऐसी चीजें जो इंडेक्सिंग में शो नहीं करी गई है, वो सारे Deep Web का पार्ट है। तो वो सारी बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं, लेकिन उनकी कुछ पर्टिकुलर आईपी या डिटेल्स तो है, क्योंकि वो अगर मिल जाती है उनकी आईपीज आपको पता चल जाएगी। बट Dark Web पे ऐसा नहीं है, Dark Web में कोई रेगुलेशन नहीं होता है, इनको कोई रेगुलेट नहीं करता है, इसलिए ज़्यादातर इनकी आईपीज भी हिडन रहती है इन्हीं के साथ साथ, क्योंकि अगर आपको Dark Web पे विजिट करना है तो इनके लिंक्स भी बहुत हिडन होंगे, ईजिली अवेलेबल नहीं होंगे। तो उस चीज़ों में यहाँ पे क्योंकि इंडेक्सिंग ही नहीं हो रही है तो कैसे आपको ये विजिबल हो जाएंगे, क्योंकि फिर यहाँ पे आपको बहुत से डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स पता करके ही लिंक्स को ढूंढना होगा और वेबसाइट को एक्सेस करना होगा, और कोई यहाँ पे वे नहीं है।
नेक्स्ट आता है हमारा Deep Web का पॉइंट जो कि है it can be access through a valid user name and password via regular search engine. बिल्कुल सही, अगर आपके पास आईडी पासवर्ड है यानी अथॉरिटी है, कि मैंने आपको पहले ही बताया था ऑथोराइज्ड पर्सन ही इसे एक्सेस कर सकता है। तो यहाँ पे अगर रेगुलर सर्च इंजन पे भी अगर आपको एक्सेस करना है तो आपको आईडी पासवर्ड आपके वैलिड होने चाहिए, तब आप Deep Web को एक्सेस कर सकते हो। बट dark web पे ऐसा नहीं है, वहाँ पे एक्सेस करने के लिए आपको स्पेसिफिक कॉन्फ़िगरेशंस और स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर की नीड होगी, तब ही आप उसे एक्सेस कर पाओगे। अब नेक्स्टली यहाँ पे सिस्टम और वेबसाइट जो कि आपसे Deep Web में हिडन है वो ऑथराइजेशन मांगती है। अगर आपने लॉगिन कर दिया सही तरीके से तो आप एक्सेस कर सकते हैं, उन कैटेगरीज के अंदर ये वर्क करती है। लेकिन Dark Web क्या है, Dark Web भी Deep Web उसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसी से इंस्पायर्ड है, बट यहाँ पे इसने और इंक्रिप्शन और, और सारे वैलिडेशन अप्लाई कर दिए हैं ताकि वो एनोनिमस रह सके, वो सारी चीजें यहाँ अप्लाइड है। नेक्स्ट आता है its access is not browser specific. बिल्कुल सही, ब्राउजर स्पेसिफिक नहीं है। Deep Web आप किसी भी ब्राउजर से एक्सेस कर सकते हैं अगर आपके पास अथॉरिटी सही है तो। लेकिन जो हमारा Dark Web है वो ब्राउजर स्पेसिफिक है, उसके अंदर आपको स्पेसिफिक ब्राउजर ही और स्पेसिफिक नेटवर्क के थ्रू ही आप वहां पे एक्सेस कर सकते हैं, जैसे कि Tor network and Tor browser, तो वो चीजें हैं। एंड नेक्स्ट यहाँ पे इसकी एक्यूरेसी जो है मेजरमेंट, कितना रेशियो है Deep Web और सरफेस वेब का, वो पता करना ईजी है, क्योंकि जो पब्लिकली डेटा है उसका कुछ परसेंटेज हाइड हुआ हुआ है जो कि मेंशन्ड होता है, एंड हाइड हुए हुए और इसके कैलकुलेशन अगर करी जाए तो 400 या फिर 500 टाइम्स, 400 या 500 टाइम्स है ये सरफेस वेब के, यानी जितना सरफेस वेब है उसका 400 गुना या 500 गुना है ये हमारा Deep Web. लेकिन वही बात आती है Dark Web की, क्योंकि यहाँ पे स्पेसिफिक कुछ नहीं है, आप इसे सर्च नहीं कर सकते, ढूंढ नहीं सकते, इसके बारे में आपको कुछ पता भी नहीं है, क्योंकि ये इतने अच्छी तरीके से एनोनिमसली हिडन है कि आप इसके बारे में जब तक डिटेल्स निकालोगे मे भी उसमें और चेंजेस हो चुके हों। इसीलिए एक्यूरेटली Dark Web के कंटेंट मेजर करना पाना बहुत मुश्किल है। तो होप स्टूडेंट्स आपको ये पॉइंट्स क्लियर हो। नेक्स्ट पॉइंट आता है इसका एप्लीकेशंस। अब देखिए एप्लीकेशंस में क्या है, यहाँ पे जो पब्लिकली एक्सेस अलाउ नहीं होते हैं, जैसे कि हमारे प्राइवेट बिजनेसेस हो गए, एजुकेशन सेक्टर्स हो गए, वहाँ पे Deep Web का एप्लीकेशन होता है। जैसे कि एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है जो स्टूडेंट्स को पढ़ाया जा रहा है उसकी रिकॉर्डिंग्स है, वो रिकॉर्डिंग स्टूडेंट्स तक ही रहे, उसके अलावा नहीं रहे। तो स्टूडेंट्स हो गए ऑथराइज पर्सन जो कि उस Deep Web में डेटा को एक्सेस कर सकते हैं, बाकी के लिए वो पार्ट है ही नहीं, क्योंकि वो Deep Web का पार्ट है, उनके पास अथॉरिटी ही नहीं है उसको एक्सेस करने की, तो वो Deep Web का पार्ट आ जाता है। नेक्स्टली, नेक्स्टली यहाँ पे Dark Web का प्राइमरी यूज क्या है, एक वेबसाइट होस्ट करना एक नॉर्मल यूजर के लिए अपनी एनोनिमिटी मेंटेन रखते हुए, वो यहाँ पे आता है Dark Web की एप्लीकेशन। नेक्स्टली यहाँ पे एप्लीकेशन है सब्सक्रिप्शन मॉडल्स प्रोवाइड करने का, ताकि कोई पर्टिकुलरली उस सर्विस को पे करे, पेमेंट करे एंड आप Deep Web को एक्सेस कर सकते हैं उस पर्टिकुलर डोमेन के या पर्टिकुलर वेबसाइट के, इस तरीके से। तो वहां पे वो चाहते हैं पर्टिकुलरली लोग उन्हें विजिट करें एंड उसकी थोड़ी प्रमोशंस करते हैं, इस तरीके से वे करता है। लेकिन Dark Web में ऐसा बिल्कुल नहीं है। Dark Web में एक पर्टिकुलर यूजर बिल्कुल भी नहीं चाहेगा कि उसका डेटा पब्लिक हो या फिर पब्लिकली उस वेबसाइट के बारे में हर कोई जाने। वो अपनी एनोनिमिटी बनाए रखता है, पर्टिकुलर जो उनकी टारगेट ऑडियंस है वो उन तक ढूंढते हुए पहुंच ही जाती है, इसीलिए वो कभी नहीं चाहेगा कि वो पब्लिक हो। अब नेक्स्ट यहाँ देखिए पब्लिक एक्सेसिबिलिटीज जो है, जो कि फ्री है, जैसे कि बैंकिंग वेबसाइट्स है, जहाँ पे जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल हम चेक करते हैं, requires user to check in before they can read their account statement. अब अकाउंट स्टेटमेंट को अगर आपको व्यू करना है तो आपको बैंकिंग डिटेल्स में आईडी पासवर्ड लॉगिन करने होंगे। अब आपका जो वो डिटेल है वो है तो इंटरनेट पे, लेकिन उसको एक्सेस करने के लिए आपको आईडी पासवर्ड चाहिए, उसके बिना वो एग्जिस्ट ही नहीं करता, वो एचटीएमएल पेज या वो यूआरएल एग्जिस्ट ही नहीं करता। तो अगर जब तक आप ऑथराइज पर्सन नहीं है आप उस तक नहीं पहुंच सकते, तो वो भी Deep Web का पार्ट है। यानी इसका मतलब आप Deep Web पे बहुत बार विजिट कर चुके हैं सरफेस वेब के साथ, बट यहाँ पे हर किसी ने Dark Web विजिट नहीं करा होगा। नेक्स्टली अब बढ़ते हैं, जब बात Dark Web की आई गई है तो Dark Web पे ही बढ़ते हैं। नेक्स्टली यहाँ पे है एक यूजर Dark Web का यूज करके फेसबुक जैसे भी वेबसाइट्स को विजिट कर सकता है, बट वहाँ पे वही उसकी एनोनिमिटी मेंटेन रहेगी टॉर हिडन की सर्विसेज का यूज करके। तो वही चीजें हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, यहाँ पे Deep Web की जो सिक्योरिटी है वो एक बेसिक कॉमन सेंस प्रैक्टिसेस है। यहाँ पे जैसा कि एक पर्टिकुलर यूजर अगर अनप्रोटेक्टेड नेटवर्क में कुछ पेमेंट कर रहा है तो वहां पे उसको वार्निंग आ जाती है या आपको देखने को मिलता है कि यहाँ पे फ्रॉस्टर हो सकता है या पब्लिक नेटवर्क पे ज्वाइन ना हो, ऐसा डिटेल्स आपको देखने को मिलती है। तो वो सारे Deep Web का पार्ट है, क्योंकि वो चाहते हैं सिक्योरिटी में आपको कई सारी चीज़ें प्रोवाइड हो। अगर आपके पास आईडी पासवर्ड से आप लॉगिन हुए हैं तो उसके बाद भी आपका डेटा सेफ रहे, वो Deep Web की सिक्योरिटी का पार्ट है। लेकिन Dark Web के अंदर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी है, क्योंकि वहाँ पे आपको पहले बहुत सारी चीज़ों के थ्रू होके गुजरना होगा, कई सारे सिक्योरिटी बैरियर्स को पास करना होगा और साथ ही साथ लीगल हजार्ड्स को भी टैकल करना होगा, तब ही जाके आप उसको विजिट कर पाओगे और डिटेल्स अपनी देख पाओगे। तो वो चीज़ें हैं। यहाँ पे इलीगल स्टफ्स थोड़ा ज़्यादा आ जाता है, इसीलिए लीगल इश्यूज आपको फॉलो करने होते हैं। इसलिए मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप Dark Web पे विजिट करें। तो यहाँ पे हमने जाना Deep Web और Dark Web के बारे में। होप आपको सारे कन्फ्यूजन क्लियर हो गए हों एंड आप आगे भी दूसरे लोगों के भी इस कन्फ्यूजन को दूर कर सकते हैं इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करके उन तक। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में और amazing cyber security related content के साथ। तब तक के लिए this is Ankur Joshi signing off.